तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं इंजीनियरिंग की। और अगर आप भी चाहते हैं इंजीनियरिंग करना और अपना करियर संवारना और फिर भी कंफ्यूजन आ रहा है दिमाग में, कोई बताने वाला है नहीं तो हम है ना। नीचे चलिए, आप नीचे डिटेल में जाके वहां डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म, जिसको फिलअप करिए और आपकी प्रोफाइल के आधार पर हम बताएंगे क्या हो सकता है आपके लिए बेस्ट। फिलहाल इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र में एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जिसका नाम सुना होगा K J Somaiya इंस्टीट्यूट है। ये इंजीनियरिंग के लिए बच्चे प्रेफर करते हैं। ऑल टोटल लगभग सात कॉलेजेस हैं यहाँ पे प्राइवेट जो कॉलेजेस हैं और ऑटोनॉमस बॉडी है एक्चुअली। इनमें हम जो K J Somaiya की बात करने वाले हैं तो डिटेल में इस पर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप भी इसको बकेट में रखे हुए हैं या फिर कोई दोस्त आपका चाह रहा है तो ये वीडियो आपके लिए अच्छा हो सकता है। इसको लास्ट तक देखना है, साथ ही साथ इसको शेयर कर देना है दोस्तों में भी, और भाई चैनल तो सब्सक्राइब कर ही लेना है। क्यों? क्योंकि सारी की सारी जानकारी इंजीनियरिंग से रिलेटेड आपकी करियर की या कॉलेजेस की यही इसी चैनल पे सबसे पहले आपको मिलने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे यहाँ K J Somaiya कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग की, जो कि मुंबई महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। और अगर बात करी जाए इसकी तो ये 1983 में स्टैब्लिश की गई बॉडी हुई हुआ करती थी। अभी K J Somaiya कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग तो यूनिवर्सिटी हो गई, ऑब्वियसली बात है, ठीक है। इसके अलावा छः और जो कॉलेजेस हैं मुंबई में, जैसे मैंने आपको बताया कि ये ऐसे हैं कि भाई ऑटोनॉमस बॉडी के तौर पे काम करते हैं, तो उसमें एक टोटल सात है जिसमें ये भी शुमार हो जाता है। बैचलर डिग्री के अगर आपको करना है यहाँ से इंजीनियरिंग की, बीटेक की बात हम कर रहे हैं, तो भाई चार साल का ये प्रोग्राम होता है और बहुत सारी स्ट्रीम्स या स्पेसिफिकेशन ये ऑफर यहाँ से कर रहे हैं। तो आप अगर चाहते हैं यहाँ करना तो कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले जो ज़रूरत है वो इनकी रैंकिंग या एक्रेडिटेशंस की हम बात कर लेंगे, क्यों ऐसा नाम है मुंबई या महाराष्ट्र में K J Somaiya का। तो इसके लिए भैया आप देखें भाई एन आई आर एफ की इंजीनियरिंग रैंकिंग दो सौ इक्यावन से तीन सौ के बीच, मतलब ढाई सौ से तीन सौ के बीच में इसकी रैंकिंग आती है। इसके अलावा अगर देखें हम यहाँ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में रैंकिंग, तो भाई छब्बीस से पचास के बीच में ये रैंकिंग आती है। इसके अलावा वीक टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज में, मतलब दो वीक की ये इंजीनियरिंग कॉलेज की रैंकिंग है जिसमें आप देखें फोर्टी फोर्थ दो हज़ार बाईस में इनको दी गई थी, इक्कीस में फोर्टी सिक्स पोजीशन पे थे ये, जिसको इन्होंने कवर अप करके अच्छा किया, फोर्टी फोर पे आ गए दो। आउटलुक की रैंकिंग की अगर हम बात करें तो भाई नाइन्टी फोर्थ रैंकिंग इनने दी है दो हज़ार बाईस की, और इंडिया टुडे की रैंकिंग आप देखें तो उन्नीस और सोलह, यानी उन्नीस बी जो रैंक है आपकी ये दो हज़ार बाईस की है, जो कि पहले दो हज़ार इक्कीस की सोलहवीं रैंक से ज़्यादा हो गई है, मतलब परफॉर्मेंस ऊपर नीचे अलग अलग चल रहे हैं। खैर इन रैंकिंग से कोई फ़र्क पड़ता नहीं है, सच्चाई मैं आपको बता दूं।
एन आई आर एफ को छोड़ के, एन आई आर एफ तो नेशनल फ्रेमवर्क है यार, है ना, और वो बहुत सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे रैंकिंग प्रोवाइड कराते हैं ऑल ओवर द इंडिया की जितनी भी कॉलेजेस हैं सबकी। तो इसमें आप देखें ढाई सौ से तीन सौ के बीच में कहीं कहीं आपको रैंकिंग दी गई है, और इससे पहले दो हज़ार इक्कीस में वन नाइन्टी सेवन्थ पोजीशन पे हुआ करते थे, यानी अपने रैंकिंग में कहीं ना कहीं फिसले हुए हैं, कुछ तो कमियां रह गई होंगी, ऑब्वियस सी बात है। और वो क्या कमियां हो सकती है, या ये कॉलेज के अलावा और भी क्या बेस्ट आपके लिए हो सकता है, अगर ये नहीं समझ आ रहा है, कोई बताने वाला है नहीं, गाइड करने वाला नहीं है, तो हम हैं ना आपके लिए। नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म आपको मिलेगा, जिसको फिलअप करिए और आपकी प्रोफाइल के आधार पर हम बताएंगे क्या हो सकता है आपके लिए बेस्ट। चलें आगे बात करेंगे हम यहाँ पे एडमिशन मोड की, कैसे क्या एडमिशन अगर आप चाह रहे हैं महाराष्ट्र में लेना तो कैसे ले सकते हैं। देखो यार, आ, सारे बच्चों को पता ही होगा, मेरे ख्याल से मैं दो तीन बार बता चुका हूँ, अलग-अलग ऑप्शंस हो सकते हैं। अलग-अलग ऑप्शन कैसे हो सकते हैं, एक तो आप जा सकते हैं मेरिट बेस पे, और दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है आपका एग्जाम के बेसिस पे, एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस। अब एंट्रेंस एग्जाम्स जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, आपको पता ही है कि तो नेशनल लेवल के एंट्रेंस एग्जाम होते हैं, दूसरे स्टेट लेवल के एग्जाम होता है, तो उन्हीं बेसिस पे अलग-अलग। और एक और ऑप्शन है, अगर आप पॉलीटेक्निक कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, तो वो लेटरल एंट्री का एक ऑप्शन आप पे बन जाता है। तो ये सारे ऑप्शंस यहाँ भी आपको मिल जाते हैं, ठीक है। महाराष्ट्र का ये यूनिवर्सिटी या कॉलेज है तो M H, M H T C T होता है, मतलब महाराष्ट्र के लिए सी टी होता है अलग से, तो उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे एडमिशन मिलता है। जेईई मेंस के एग्जाम के बेसिस पे जो आपकी रैंकिंग है उसके बेस पे भी आपको यहाँ पे एडमिशन मिल जाता है, ठीक है। सो ये ऑप्शंस हो जाते हैं हमारे पास एडमिशन के। इसके अलावा अगर आप इस प्रक्रिया के थ्रू जाना चाहते हैं तो एक यहाँ पे पैरा सीईटी भी होती है महाराष्ट्र में, ठीक है, हाँ, तो उसके बेसिस पे भी आपको यहाँ एडमिशन मिल सकता है। बेसिस पे क्या, उस सीईटी के बेसिस पे, उनकी प्रक्रिया के आधार पर। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर हम देखें तो हमें क्या होना चाहिए एलिजिबिलिटी इसके लिए, भाई ट्वेल्थ पास तो मिनिमम होना ही चाहिए, क्योंकि हम बीटेक कर रहे हैं, है ना, या फिर ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो मिनिमम आपके हायर सेकेंडरी आपको पास आउट होना चाहिए। और इसमें कुछ कुछ यूनिवर्सिटीज़ या कॉलेजेस क्या करते हैं, परसेंटेज का सिनेरियो रखते हैं, है ना। अगर जनरल से बिलोंग करते हैं तो सिक्सटी, फिफ्टी फाइव, कई जगह फिफ्टी, ये अलग-अलग इनकी, अ, एलिजिबिलिटी होते हैं, क्राइटेरिया होते हैं। और अगर आप चाह रहे हैं या केमिस्ट्री, बायो, अ, बायोटेक्नोलॉजी या बायोलॉजी से रिलेटेड कोर्सेज करना, तो ये पैरा सीईटी के अंदर सारे सारे मेडिकल से रिलेटेड, जैसे हमने बात करी होगी, अ, मेरे ख्याल से कि तमिलनाडु या, अ, आंध्र प्रदेश में इनका भी क्या होता है कि इसका एक ही एग्ज़ाम होता है, कॉमन एग्ज़ाम होता है, जिसमें मेडिकल हो, एग्रीकल्चर हो या इंजीनियरिंग हो, सारे बच्चों के लिए एक ही कॉमन एंट्रेंस होता है। वैसे ये एग्ज़ाम यहाँ पे हुआ करता था, तो इनके लिए भी अलग-अलग सिनेरियोज बताया हुआ है। चलिए बीटेक स्पेसिफिकेशन क्या-क्या ये ऑफर कर रही है तो भाई आप देखिए कंप्यूटर इंजीनियरिंग जो सबसे ज़्यादा बच्चे प्रेफर करते हैं आजकल, ऐसा है नहीं, ठीक है। Electronic and communication engineering, electronic engineering, information technology और मैकेनिकल इंजीनियरिंग इन्होंने कम दिए हैं। बाकी और भी ऑप्शंस हैं, ऐसी बात है नहीं कि नहीं है, सिविल वगैरह भी इनके ऑप्शन में हैं। लेकिन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के हिसाब से या यूनिवर्सिटी के हिसाब से इनकी फ़ीस स्ट्रक्चर को देखें। फ़ीस स्ट्रक्चर हम अभी जब जो बात कर रहे हैं, देखो यार फ़ीस हर एक बच्चे के लिए, हर एक फैमिली के लिए एक बहुत ही बड़ा पॉइंट होता है, और प्राइवेट इंस्टीट्यूशन उस चीज़ को नहीं समझते, कई बार समझते भी, ऐसी बात है नहीं, लेकिन ज़्यादा फीस रखते हैं। क्यों रखते हैं यार? देखो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की बात करें या कहीं की भी बात करें, पढ़ाई में तो वही खर्चा होता है जो फीस होनी चाहिए, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन के अलावा क्या करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी की तमाम फैसिलिटीज़ के बेसिस पे ज़्यादा फीस रख देते हैं। तो हर किसी के बस में नहीं होता उसको अफोर्ड करना। और अगर आपकी स्थिति भी ऐसी ही है परिवार में, आप भाई परिवार वालों का भी ख्याल रखते हैं ना कि पापा जी यार इतना कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, और फिर भी आप एक नॉमिनल इंस्टीट्यूशन से भी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो क्या-क्या और ऑप्शंस हो सकते हैं आपके पास, अगर ऐसा कोई बताने वाला नहीं है तो हम हैं आपके लिए। और नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म आपको मिल जाएगा, जिसको फिलअप करिए, आपकी प्रोफाइल के आधार पर हम बताएंगे क्या हो सकता है बेस्ट आपके लिए। चलिए आगे फीस स्ट्रक्चर देखिए यहाँ पे। तो भाई फीस स्ट्रक्चर सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ देखो आपके कॉलम्स देख पा रहे होंगे, ये इन्होंने computer engineering, information technology, artificial intelligence, data science, मतलब वही सी एस आई टी वाले लोग जो आजकल ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं, इसमें भी इन्होंने अगेन दो कैटेगरी बनाई हुई है। एक भैया अगर व्यक्ति भारत से बिलोंग करता है, इंडियन व्यक्ति है, या N R I. N R I समझ रहे हैं ना, जो लोग भारत में रहते नहीं है, नॉन रेसिडेंट ऑफ इंडिया है ना, ऐसे लोगों के लिए अलग स्ट्रक्चर बनाया। दूसरी ओर ये बाकी की ब्रांचेस के लिए इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन हो गया, यहाँ पे electronic and computer engineering, robotics, artificial intelligence, computer and communication engineering, तो इनके लिए और वही अगेन सब बाइफर्केट किया हुआ है इंडियन और एनआरआई। तो एनआरआई की फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा रखते हैं, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि एनआरआई के लिए मैनेजमेंट कोटा और बहुत सारी चीज़ें अलग ऑप्शंस होते हैं। कुछ सीट्स जो हैं इनकी, हाँ पहले से ही क्या करके रिजर्व रहती है। तो ऑल टोटल अगर देखें यहाँ पे तो इंडियन व्यक्ति के लिए चार लाख सत्तर हज़ार कुछ फीस बताइए और एनआरआई के लिए छः लाख पचहत्तर हज़ार रुपये फीस। ठीक, ऐसे ही यहाँ पे इन कोर्सेज के लिए चार बत्तीस और छः बीस के अराउंड, साढ़े छः लाख के अराउंड फीस स्ट्रक्चर इन्होंने बताया। ये केवल किसका है फीस स्ट्रक्चर? ये केवल पढ़ाई का है। अभी रहने खाने की व्यवस्था उत्तम व्यवस्था है यहाँ पे हॉस्टल के साथ, तो हॉस्टल से है व्यवस्था। अब देखो भैया यहाँ पे अमाउंट और रजिस्ट्रेशन पंद्रह सौ रुपये जो नॉन रिफंडेबल है, एक बार दे दिया तो वापस नहीं होने का है। हाँ, हॉस्टल डिपॉजिट, ये डिपॉजिट कैसा है? ये वैसे ही डिपॉजिट है जो हम आजकल मतलब आपकी सुरक्षा के लिए रख लेते हैं कि अगर कुछ आपने तोड़ फोड़ कर दिया, कुछ कर दिया, तो बीस हज़ार रुपये करीब ये आपके रिफंडेबल अमाउंट है हॉस्टल का डिपॉजिट।
जो कि पूरे कोर्स के बाद आपको मिल जाता है अगर आपने कुछ तोड़ फोड़ ना करी हो तो, जो कि मुश्किल है क्योंकि कुछ ना कुछ तो फिर लग ही जाएगा आपके ऊपर, ठीक है। मैस डिपॉजिट फाइव थाउजेंड होता है, ये भी क्या होता है कोर्स के बाद मिल जाता है, रिफंडेबल है। इसके अलावा हाँ, अब आप कैसे रहना चाह रहे हैं, ट्रिपल शेयरिंग में रहना चाह रहे हैं, डबल शेयरिंग में रहना चाह रहे हैं, बेड की बात चल रही है यहाँ पे, ठीक है। तो ये सारा दस महीने का पूरा का पूरा क्राइटेरिया इन्हें रखा हुआ है। कुल मिला के अगर ट्रिपल शेयरिंग में रहते हैं सोलह हज़ार छः सौ सैंतीस रुपये कुछ एक महीने की फ़ीस है, ऐसा मिला के लगभग हाँ हाँ एक लाख छियासठ हज़ार रुपये करीब कुछ फीस ये लगती है। ये इंडियंस के लिए है। देखो ये जो डबल शेयरिंग है ये केवल एन आर आईज़ के लिए व्यवस्था इन्होंने करके रखी हुई है, जिसमें फीस लगभग ढाई लाख के अराउंड है साल भर की, मतलब दस महीने की, ठीक। तो ये नॉन रिफंडेबल है, लिखा एक बार दे दिया तो फिर वापस नहीं होना, रहो ना रहो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। टोटल फीस की बात करें ट्रिपल शेयरिंग में एक लाख बानवे हज़ार आठ सौ यानी कि दो लाख के अराउंड, और यहाँ पे दो लाख छिहत्तर एन आर आई बच्चों के लिए, ठीक है, डबल शेयरिंग की तो लगभग तीन लाख के अराउंड। ये एक साल की फीस है हॉस्टल की, और वो फीस छः लाख यानी नौ लाख करीब। यार समझ रहा हो ना कितनी फीस ये ले रहा है, बहुत बढ़िया। चलिए कट ऑफ्स की बात कर लें, यहाँ बी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डेटा साइंस से अगर आप करना चाहते हैं तो कट ऑफ भाई इनका seventy one thousand seven ninety two के अराउंड जाता है। इसके अलावा कंप्यूटर इंजीनियरिंग में forty seven thousand eight forty six, electronic and telecommunication engineering में जाएं तो एक लाख दस हज़ार के अराउंड ये इनका कट ऑफ जाता है। क्लोजिंग कट ऑफ है, यानी इसके अंदर तक आप हैं तो आप ये ले सकते हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी fifty nine thousand nine fifty one के अराउंड ये कट ऑफ क्लोजिंग है ऑल इंडिया रैंक के, जो कि यहाँ एडमिशन के लिए पर्याप्त है आपके लिए। अब बात करते हैं, एडमिशन ले लिया, सब कर लिया, अभी लिया नहीं है, सोच लो, है ना। इससे पहले क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर तो हो गया, अच्छा है, बढ़िया है, व्यवस्था है सारी ठीक है, फीस हमने देख ली बहुत महंगी है। इसके अलावा प्लेसमेंट की बात करें तो प्लेसमेंट के रिकॉर्ड इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि हमें क्या मिल रहा है भाई, रिटर्न क्या मिलेगा, कैसे हमारा प्लेसमेंट होगा, कैसा क्या है। तो इनके रिकॉर्ड्स देखें, यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज जो है तीन साल की ट्रेंड इन्हें बताए हुए हैं, दो हज़ार बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस और बाईस तेईस के। ये देखेंगे आप हाईएस्ट पैकेज ब्लैक ब्लैक जो दिख रहा होगा और थोड़ा सा जो ग्रेस टाइप का दिख रहा है, ये आपका एवरेज पैकेज है। स्टार्टिंग यहाँ दो हज़ार बीस इक्कीस से हम करें तो भाई आप देखेंगे कि चालीस लाख करीब का ये पैकेज इन्होंने हाईएस्ट पैकेज बताया है, और ऑन एन एवरेज फाइव सिक्सटी नाइन, मतलब लगभग साढ़े पाँच लाख के अराउंड का ऑन एन एवरेज पैकेज बच्चों को दो हज़ार बीस इक्कीस में ये प्रोवाइड किया गया था। वहीं अगर इक्कीस बाईस की बात करें तो और इनके जो आंकड़े हैं वो बिखर से गए। कैसे बिखर से गए कि यार दस बारह के अराउंड मुझे लगता है ये हाईएस्ट पैकेज गया, और एवरेज इनके थोड़े से ठीक हुए सिक्स पॉइंट नाइन टू के अराउंड इन्होंने बच्चों को on an average placement provide कराया। फिर अगेन दो हज़ार बाईस तेईस में ये सुधर गया इनका, जो कि बीस बाईस पच्चीस के अराउंड करीब इन्होंने हाईएस्ट पैकेज प्रोवाइड कराया बच्चों को, और नाइन पॉइंट नाइन सेवन यानी लगभग दस लाख के around on an average package ये बता रहे हैं। तो यार ये अचानक से ऊपर नीचे बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, क्या ही कर सकते हैं। एक तो यार प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी, और इनके जो रिक्रूटर्स होते हैं ना उनसे संबंध अच्छे होते हैं, तो पिछली बार हो सकता है कि नहीं आ पाए होंगे, इस बार आ गए, तो वो चीज़ हो जाती है। अब देख लो इनने वही चीज़ यहाँ पे भी दी हुई है, है ना, टेबल फॉर्मेट में, वो हमने बार ग्राफ में चार्ट्स में देखा था, यहाँ वही चीज़ इन्होंने हाँ टेबल फॉर्मेट में दे दी। 25 के अराउंड हाईएस्ट पैकेज गया और 997 के अराउंड ऑन एन एवरेज, ठीक। तो ये सारी चीज़ें जो हम डिस्कस पहले ही कर चुके हैं। चलिए कंपनीज की बात कर लें कि कितनी कंपनीज आई, कैसा पैकेज रहा। तो यहाँ चूंकि 2021 में 96 कंपनीज आई थी, इन्होंने विजिट किया था, बच्चों को लेके गए थे ये यहाँ पे, और 21-22 में 109 कंपनीज आई थी। वहीं अगर लास्ट ईयर की बात करें 22-23 में, तो इकहत्तर कंपनीज जो है जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था बच्चों को रिक्रूट करने के लिए। ठीक है भैया, बहुत अच्छी बात है। अब रिक्रूटर्स में कुछ बड़े-बड़े नाम आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, Cisco, Microsoft, TCS, Mahindra, Infosys, Deloitte, Accenture, Oracle, L and T वगैरह, कैपजेमिनी, सुजुकी, गोदरेज, ये सब बड़े नाम हैं, ये आप बहुत अच्छे से जानते हैं। स्कॉलरशिप की व्यवस्था भी इन्होंने करी हुई है। इन्होंने क्या, वो तो हर जगह ही होती है, ऑब्वियस सी बात है। स्कॉलरशिप के लिए दो प्रकार की, मेरिट कम नीड बेस्ड, है ना, मतलब मेरिट कम और दूसरी नीड बेस्ड। तो मेरिट वाली तो आप सभी जानते ही हैं कि भैया अगर आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, चाहे वो लास्ट परफॉर्म आपका अच्छा हो, ट्वेल्थ क्लास में अच्छा परफॉर्म करके रखा हो, या आप करंट सिनेरियो में अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो ऐसी बेसिस पे आपको क्या है कि merit cum scholarship means scholarship मिल जाती है। दूसरी होती है नीड बेस। नीड बेस में ऐसा होता है कि भाई अगर आप बिलोंग करते हैं ऐसी पोजीशन में, मतलब कि फैमिली का आपका स्ट्रक्चर कमज़ोर है थोड़ा सा, चाहे फैमिली बैकग्राउंड की बात करें हम, पैसे के मामले में कमज़ोर हैं, या फिर हम किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी से बिलोंग कर रहा हूँ, मतलब हाँ, तो उन सभी के लिए अलग-अलग प्रकार की स्कॉलरशिप यहाँ पे प्रोवाइड करा दी जाती है, जिसमें आपकी 100% से लेके मतलब 100% तक की, सॉरी, आपकी क्या है, हाँ, स्कॉलरशिप फी वेवर हो जाता है। चलिए यहाँ पे अलग-अलग फैसिलिटीज़ जो बताई हुई हैं, फैसिलिटीज़ पे मैं ज़्यादा बात इसलिए नहीं करता कि यार देखो प्राइवेट यूनिवर्सिटी और प्राइवेट यूनिवर्सिटी चलती ही फैसिलिटी के नाम पे है, पढ़ाई हो ना हो केवल दिखावा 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 वो ज़्यादा हो जाता है। तो भाई फैसिलिटी में आप देखें cafeteria, IT infrastructure, sports facility, library, gymnasium, hospital, girls hostel, boys hostel, transport facility, ये तमाम ऐसी फैसिलिटी हैं जो कि बेसिक अम्यूनिटीज़ होती हैं, बेसिक फैसिलिटीज़ कहलाती हैं। इनके बिना यूनिवर्सिटी का दर्जा मिलना मुझे नहीं लगता कि संभव है, है ना। सो ये बहुत ही बड़ी ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं है, बस थोड़ा देखने में ज़्यादा अच्छी लग जाती है, एरिया अच्छा हो जाता है तो बढ़िया। तो ये हम जो बात कर रहे हैं भैया पूरी की पूरी, है ना, ये एलुमनाई स्ट्रक्चर की बात करें, हाँ ये एक, एक अच्छा पॉइंट होता है। एलुमनाई नेटवर्क जितना तगड़ा हो उतने चांसेस होते हैं कैसे कि हाँ आपको आगे बहुत अच्छे चांसेस मिल सकते हैं, चाहे वो प्लेसमेंट की बात कर लें या नाम की बात कर लें। सो यहाँ पे अनुज भार्गव ए बी एसोसिएट हैं, ये सीईओ हैं इस ए बी एसोसिएट के। श्याम मोटवानी गोदरेज एंड बॉयज़ के ये एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट और बिजनेस हेड रहे।
हर्ष भोसले एस्सार ऑयल में ये senior vice president HR head हैं। लता पिल्लई ये डूसएच बैंक, हाँ ये डायरेक्टर हैं उनकी। तो भाई बहुत अच्छे अच्छे एलमनाइज हैं, नेटवर्क बड़ा तगड़ा है, बहुत अच्छी बात है यहाँ पे। चलिए तो भाई ये पूरी की पूरी हमने बात करी यहाँ पे महाराष्ट्र मुंबई में सोमैया कॉलेज की, ठीक है। अब अगर आप भी जा रहे हैं ऐसे कॉलेज में एडमिशन लेना या इसके अलावा और ऑप्शन आप तलाश कर रहे हैं और कोई बताने वाला नहीं है, तो भाई नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म आपको मिल जाएगा, जिसको फिलअप करिए और उसके बेसिस पे आपकी प्रोफाइल के आधार पे ही हम बताएंगे क्या होगा आपके लिए बेस्ट, चाहे वो कॉलेज हो, करियर हो या फिर आपका कोई कोर्स हो। तो मिलेंगे अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.